हाय एवरीवन, दोस्तों जैसे कि आप सभी लोगों ने प्रॉब्लम फेस किया shiprocket पे, काफ़ी लोगों ने कमेंट करके पूछा कि सर मेरा five thousand, two thousand, three hundred loss हो गया, फ्रॉड हो गया, स्कैम हो गया। बट मैं आज की वीडियो में पूरी चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ, स्कैम कौन कर रहा है, कैसे इससे बचे, और अगर आपका पैसा फंस गया है या फिर दो हज़ार या पाँच हज़ार जो भी पैसा आपका लगा है या आप उसे तो वापस नहीं ले पा रहे हैं या सामान नहीं आ पाया आपके पास, तो सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। ठीक है, मेरा नेम है आशीष और आप देख रहे हैं लेट्स डू इट आशीष. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों shiprocket जैसे कि हम बात करते हैं तो देखा होगा बहुत सारी चीज़ें हो, हो जाती है shiprocket. जैसे आपने ऑर्डर किया, सपोज कीजिए, मैं दिखाता हूँ एक बार, जैसे कि इनवॉइस है, ठीक है। अब आपका नाम है सपोज करो उर्मिल धवन, ठीक है। अब कंपनी का नेम है ये सपोज करो एक्स वाई जेड, जिस पे मैंने सर्कल किया है, इसका नाम है एक्स वाई जेड, या फिर इसे कह लो डोमिनो, ओ इसे कह सकते हैं अमेजन कंपनी, ठीक है, जहाँ से आपने सामान मंगाया। अब जो उर्मिल है ये सपोज करो आप हो, अब आपने यहाँ से ऑर्डर किया पाँच हज़ार रुपये का, ठीक है। अब ये जो इनवॉइस है ना shiprocket के थ्रू आया है, ठीक है, मतलब जो इस इनवॉइस जिस बंदे ने बिल बनाया है वो shiprocket के थ्रू बनाया है, तो इसमें shiprocket की कोई गलती नहीं है, समझ रहे हो? शायद नहीं समझ में आया होगा आपको। shiprocket क्या काम करता है, ये सिर्फ सर्विस देता है। सर्विस इन द सेंस ये हेल्प करता है जो भी क्लाइंट्स होते हैं, जो भी लोग होते हैं वो बिजनेस करते हैं, तो उन पे यहाँ से ये सिर्फ पार्सल डिलीवर करने का सर्विस देता है। इनवॉइस बना दिया, लेबल बना दिया, ये सब एक shiprocket का काम है। इसका ये काम नहीं है कि आपके साथ फ्रॉड करे। तो फ्रॉड कौन करता है, पैसे कौन खा जाते हैं। आप सपोज करो उर्मिल धवन आप हो, आपने यहाँ पे अमेजन से ऑर्डर किया, अब अमेजन ने आपको सामान भेज दिया, ठीक है, पर आपके पास सामान आया गलत, तो आप क्या करोगे, कॉल करते हो ना अमेजन को। तो यहाँ पे हमेशा याद रखना आपको shiprocket को कॉल नहीं करना है। जो यहाँ पे नेम हो, जैसे यहाँ पे होगा सपोज करो यहाँ पे नाम होगा अमेजन के भी काफ़ी काफ़ी चीज़ें कंपनीज जो टाइप होती है, तो यहाँ पे suppose X Y Z private limited है, तो X Y Z private limited company का नंबर होता है यहाँ पे, जैसे लिखा है south west Delhi one one zero two, यहाँ पे फ़ोन नंबर है जो कि मैंने हाइड कर दिया है। तो इस नंबर पे आपको कॉल करके बोलना है जिसका कि आपने ये प्रोडक्ट ऑर्डर दिया था, गलती से रॉन्ग प्रोडक्ट आ गया, तो आप हमारा प्रोडक्ट एक्सचेंज करा लीजिए, या हो सकता है उनके पास रिटर्न फैसिलिटी नहीं होती है। तो return facility in the sense होता है कि वो आप आपसे आके ऑलरेडी सामान लेके जाए। जैसे कि होता है ना, हम अमेज़न फ्लिपकार्ट से सामान मंगाते हैं तो हम अरे मतलब हम रिटर्न के लिए रिक्वेस्ट डाल देते हैं, वो बंदा आता है हमसे ले जाते हैं, तो उसे कहते हैं रिटर्न फैसिलिटी। पर ये हर बंदे के पास नहीं होती रिटर्न फैसिलिटी, क्योंकि उसमें चार्जेस बहुत ज़्यादा लग जाता है। ठीक है, तो हमेशा याद रखना रिटर्न फैसिलिटी हर जगह नहीं होती। तो इस इसमें करना क्या है, आपको जो नंबर दिया जाएगा, जो भी कंपनी है उससे बात कर लेना है और उनसे बोलना सर मेरे पास रॉन्ग प्रोडक्ट आ गया है कि मुझे ये प्रोडक्ट नहीं चाहिए। फिर आप उससे बात करके अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर वो रिटर्न बोलती कि आ, कि भाई हम तुम्हें रिटर्न नहीं करेंगे या कुछ भी चीज़, तो आप उस पर उसके अकॉर्डिंग अपना एक्शन ले सकते हैं। अदरवाइज़ वो बोलती कि आप अपना जो भी पार्सल आपके पास वो हमें स्पीड पोस्ट से भेज दो, तो उनसे एड्रेस लेके स्पीड पोस्ट कर दीजिए, फिर उनसे पेमेंट मंगा लीजिए। तो इस केस में इस टाइप से हो जाता है। बट इस पर shiprocket की कोई गलती नहीं है दोस्तों, क्योंकि shiprocket एक तरह से सर्विस दे रहा है। उसका काम है कि पार्सल आपको डिलीवरी करना। कल को आप भी बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो shiprocket से ये सिर्फ आपको पार्सल देने की सर्विस कर रहा है, ये नहीं कर रहा है कि आपके पैसे खा जा रहा है। क्योंकि आप पेमेंट shiprocket को कभी भी नहीं करते हो, शिप आप पेमेंट उसी को करते हो जिसका बिजनेस हो। जैसे मैंने आपको बताया X Y Z private limited, तो आप पेमेंट उसको कर रहे हो, shiprocket को पेमेंट नहीं कर रहे हो। shiprocket से तो बस एक पार्सल आता है, डिलीवरी बॉय आता है जो कि आपको पार्सल दे जाता है, और हो सकता है सी ओ डी ऑर्डर होगा तो पेमेंट लेके जाता हो। तो इस स्टेप से काफ़ी केसेस हो जाते हैं। तो इस स्टेप से आपको मतलब डरना नहीं है। जो मैंने मेथड बताई यही मेथड करना है। जैसे मैं आपको बता दूँ, आप हो सपोज को उर्मिल धवन, जिसमें मैंने सर्कल किया, ये X Y Z private limited company है। आपने X Y Z private limited company से ऑर्डर मंगाया और आपका सामान हो सकता है गलत आ गया हो या फिर ख़राब निकल गया हो या डैमेज निकल गया, तो आपको X Y Z private limited company का एक नंबर होता है इनवॉइस ये लेवल पे देख सकते हैं यहाँ पे, उस पर कॉल करके बोलना है कि सर ऐसे ऐसे है मेरे पे ऐसा प्रोडक्ट रिसीव हुआ है या गलत प्रोडक्ट रिसीव हुआ है, तो आप मुझे एक्सचेंज कर लीजिए या मेरा पेमेंट जो भी है मुझे वाया वो रिटर्न कर दीजिए। तो इस केस में आप प्रॉब्लम को आपको सॉर्ट आउट हो जाएगा, तो इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। ठीक है, आई होप आज का वीडियो आपको अच्छे से क्लियर समझ आ गया हो। और नेक्स्ट टाइम से दोस्तों हमेशा याद रखना ऑर्डर करने से पहले, और जितने भी लोगों ने कमेंट किया कि सर मेरा पाँच हज़ार डूब गया, सात हज़ार हो गया, स्कैम हो गया मेरे साथ, तो इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए दोस्तों, जिससे कि आपके भी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और अपना ईजिली जो भी पैसा आपका फंसा है वो आप रिटर्न बैक ले सकते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। कोई डाउट इंक्वायरी है वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल का, मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram, Twitter, Facebook, link description में मेंशन है। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए take care friend, thank you for watching.